परिचाए राहुल, चलो, सिक्का उछालने का खेल खेलते हैं ठीक है यदि चिताया, तो मैं जीतूँगी और यदि पटाया, तो तुम जीतोगे मुझे उम्मीद है कि तुम नहीं जीतोगी चलो, देखते हैं हाँ, यह पट है मैं जीत गया, मैंने तुमसे कहा था न लेकिन तुम हैं यह कैसे पता था मैं नहीं जानता था, मैंने तो बस अनुमाल लगाया था वो प्रायक्ता थी प्रायक्ता? वो क्या होती है? क्या तुम इसके बारे में और अधिक जानना चाहोगी? हाँ, बिलकुल हाओ, मैं तुम्हें प्राइक्ता के बारे में बताता हूँ ये बहुती रोचक विशह है मुझे यकीन है कि तुम इसे पसंद करोगी ओदेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे सप्रती बंध प्राइक्ता ग्यात करना प्राइक्ता के गुणन नियम को जानना स्वातंद्र तथा पराश्रित घटनाओं के मत्थे अंतर करना बेज प्रमय की सहयता से सप्रतिबंद प्रायक्ता ग्याद करना यादरिच्छक चर को परिभाशित करना यादरिच्छक चर का प्रायक्ता बंटन ग्याद करना यादरिच्छक चर का माथे ग्याद करना यादरिच्छक चर का प्रासरन ग्याद करना और दुईपद बंटन की सहायता से प्राइक्ता ज्याद करना। ज्याद की जा सकती है। केवल यदी घटना बी की प्राइक्ता शुन के परापर ना हो। अर्थात जब बी एक असंभव घटना ना हो। इसलिए जब घटना बी दी गई है तब घटना एकी सप्रतिबंध प्राइक्ता बराबर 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 घटना एकी सप्रतिबंध प्राइक बशर्ते घटना B की प्राइक्ता 0 के पराबर ना हो. गुलाम पत्ता पहली बार तथा घटना B में गुलाम पत्ता दूसरी बार खींचा जाता है। पहले काट के लिए पहला गुलाम का पत्ता खींचा जाना घटना A की प्राइक्ता बराबर 4 बटा 52। लेकिन ताश की गड्डियों में से एक गुलाम का पत्ता निकाले जाने के पश्चात, दूसरे पत्ते की वुलाम निकाले जाने की प्राइक्ता कम होती है। अता, जब घटना A दी गई है, तब घटना B की साप्रतिबंध प्राइक्ता बराबर तीन पटा 51 होगी। साप्रतिबंध प्राइक्ता के गोण धर्म एक, यदि A तथा B एक यादरिचिक प्रयोग की एक प्रतिदर्श समिष्टी S की दो घटना है, जब घटना B दी गई है, तब प्रतिदर्श समिष्टी S की साप्रतिबंध प्राइक्ता बराबर जब घटना B दी गई है, तब जब घटना A की प्राइकता जमा जब घटना F ती गई है. तब घटना B की प्राइक्ता घटा जब घटना F दी गई है, तब घटना A सर्वनिष्ठ B की सप्रतिबंध प्राइक्ता होगी. 3. यदि A तथ B एक यादरिचिक प्रयोग की एक प्रतिदश समझ्टी S की दो घटनाएं हैं, जब घटना B दी गई है, तब घटना A के पूरक की सप्रतिबंध प्राइक्ता बराबर 1 घटा जब घटना B दी गई है, तब घटना A की सप्रतिबंध प्राइक्ता. उधारण एक पासा फिका जाता है, घटनाओं पर विचार कीजिए E पराबर 1, 3, 5 तथा F पराबर 2, 3 है जब F दिया गया हो, तब E की सप्रतिबंध प्राइक्ता ग्याद कीजिए तथा जब E दिया गया हो, तब F की सप्रतिबंध प्राइक्ता ग्याद कीजिए हल, दिया गया है E बराबर 1, 3, 5 तथा F पराबर 2, 3 E सर्वनिष्ठ F पराबर 3 घटना E की प्राइक्ता बराबर 3, 6 घटना F की प्राइक्ता बराबर 2, 6 E सर्वनिष्ठ F की प्राइक्ता बराबर 1, 6 अब जब F दिया गया हो, तब E की सप्रतिबंध प्राइक्ता बराबर E सर्वनिष्ठ F की प्राइक्ता बटे F की प्राइक्ता जो की हल करने पर एक बटा दू प्राप्त होगी जब E दिया गया हो तब F की साप्रतिबंध प्राइक्ता पराबर E सर्वनिस्ट, F की प्रायक्ता बटे घटना E की प्रायक्ता, जो की हल करने पर 1 बटा 3 प्राप्त होगी. प्रायक्ता का गुणन प्रमय प्रायक्ता का गुणन नियम माना की A तथा B प्रती दर्श समझ्टी S की कोई घटनाई हैं. तब A सर्वनिस्ट B की प्रायक्ता बराबर घटना A की प्रायक्ता गुणन घटना B की सप्रती बंद प्रायक्ता जब A दिया गया हो. बराबर घटना B की प्रायक्ता गुणन घटना A की सप्रती बंद प्रायक्ता जब B दिया गया हो. बशर्ते घटना A तथा घटना B की प्रायक्ता 0 के परापना हो दो से अधि घटनाओं के लिए गुणा घटना सी की सप्रतिबंध प्राइक्ता जब एबी दिया गया हो स्वतंत्र घटना दो घटनाओं को स्वतंत्र कहा जाता है यदि किसी एक घटना अथवा गैर घटना के घटित होने की सूचना दूसरी घटना की प्राइक्ता पर कोई प्रभाव नहीं डालती है उधारण एक पासा फिके जाने पर माना की ए प्रथम फिकने पर छे प्राप्त करने की घटना है माना की बी दुधिये फिकने पर पांच प्राप्त करने की घटना है ये दोनों घटनाओं एक दूसरे से स्वतंत्र हैं महत पून बिंदू यदि A तथा B एक यादरिचिक प्रयोग से जुड़ी दू सौतंद्र घटनाई हैं, तब घटना A सर्वनिष्ठ B की प्राइक्ता बराबर A की प्राइक्ता बराबर A की प्राइक्ता गुणा B की प्राइक्ता तीन घटनाओं के लिए घटना A सर्वनिष्ठ B सर्वनिष्ठ C की प्राइक्ता बराबर A की प्राइक्ता गुणा B की प्राइक्ता गुणा C की प्राइक्ता पराश्रित घटनाई दो घटनाई A तथा B पराश्रित घटना कहलाती हैं यदि घटना A सर्वनिष्ठ B की प्रायक्ता A की प्रायक्ता गुणा B की प्रायक्ता के बराबर नहीं है उधारन एक पती और पत्नी दू पदों के लिए एक साक्षातकार के लिए प्रस्तित होते हैं पती के चयन किये जानी की प्रायक्ता एक बटा साथ है तथा पत्नी के चयन किये जानी की प्रायक्ता एक बटा पांच है प्राइक्ता क्या है कि उन दोनों का चयन हो जाता है, उन में से एक का चयन होता है, या कम से कम एक कोच ना जाता है हल, माने की पती का चयन होना घटना ए है, अतैव, घटना ए की प्राइक्ता एक पटा साथ है, तथा पतनी का चयन होना घटना भी है, अतैव, घटना भी की प्राइक्ता एक पटा पांच है 1. दोनों चैनित होने की प्राइक्ता बराबर घटना A, सर्वनिस्ट B की प्राइक्ता बराबर घटना A की प्राइक्ता, गुणा घटना B की प्राइक्ता जो की पराबर होगा एक पटा 35 के 2. एक के चयन की जाने की प्राइकता पराबर A सर्वनिस्ठ B का पूरग की प्राइकता या A का पूरक सर्वनिष्ठ B की प्रायक्ता बराबर घटना A की प्रायक्ता गुणा घटना B के पूरक की प्रायक्ता जमा घटना A के पूरक की प्रायक्ता गुणा घटना B की प्रायक्ता जोकी गड़ना करके हल करने पर दो बठा साथ प्राब्द होगा. 3. कम से कम एक के चयन होने की प्रायक्ता बराबर A सर्वनिस्थ B का पूरक की प्रायक्ता जमा A का पूरक सर्वनिस्थ B की प्रायक्ता जमा A सर्वनिस्थ B की प्रायक्ता बराबर एक घटा एक के भी चायन ना होने की प्राइक्ता बराबर एक घटा घटना एक के पूरक की प्राइक्ता गुणा घटना बी के पूरक की प्राइक्ता जो की गड़ना करके हल करने पर ग्यारा बटे 35 प्राप्त होगा बेज प्रमय प्रतिदर्श समस्टी का विभाजन घटनाओं E1, E2 इत्यादी, EN तक के सेट को प्रतिदर्श समस्टी का विभाजन S कहा जाता है, यदि EI सर्वनिष्ट EJ बराबर 06 जहां I J के पराबर नहीं है, तथा I J पराबर 12 इत्यादी N तक E1 संग E2 संग इत्यादी EN बराबर S तथा सभी I बराबर 123 इत्यादी N तक के लिए घटना EI की प्राइक्ता 0 से बड़ी है संपुन प्राइक्ता का प्रमय माना की E1, E2 इत्यादी, EN तक एक प्रतिदर्श समस्टी S का एक विभाजन है तथा मान लीजिए कि प्रतिखटना E1, E2 इत्यादी, EN तक की प्राइक्ता अशुन है माना की E प्रतिदर्श समस्टी S के संगत एक खटना है तब प्राइक्ता निम्निलिखित है बेज प्रमय यदि E1, E2, E3 इत्यादी, EN तक या द्रिचिक प्रयोग से जुड़ी हुई N परसपर अपवर्ची तथा निशेश घटना है एवं यदि A कोई स्वेच घटना है जो E1 या E2 या इत्यादी, EN तक के साथ घटित होती है एवं घटना A शुन के पराबर नहीं है तब I पराबर 1, 2, इत्यादी, N तक के लिए EI की घटना की सब प्रतिबंध प्राइक्ता है ये देखते हुए कि A पूर्व में ही घटित हो चुकी है तथा इस प्रकार इसे दिया जाता है महतपूर्ण बिंदू E1, E2 इत्यादी, EN तक की प्राइक्ताएं प्रतम प्राइक्ताओं के नाम से जानी जाती है क्यूंकि घटित होने वाले प्रयोग के बारे में कोई भी सूचना के पूर्व वे मौजूद होती है A की साप्रतिबंध प्राइक्ता जब E दिया हो जहां I पराबर 1,2 इत्यादी, EN तक संभाविता कहलाते हैं क्यूंकि वे तर्शाते हैं कि संभावता घटना A कैसे विचारधीन होती है प्रतेक प्राइक्ता पूर्व निर्धारित की जाती है E I की साप्रतिबंध प्राइक्ता जब E दिया गया है जहां I पराबर 1,2 इत्यादी, EN तक पश्च प्राइक्ता कहलाते हैं क्यूंकि वे प्रयोग के परिड़ाम ग्यात हो जाने के पश्चात निर्धारित किये जाते हैं उधारण बक्से 1,2 तथा 3 के अव्यव क्रम्शा इस प्रकार हैं पहले बक्से में 1 सफेद, 2 काले तथा 3 लाल दूसरे बक्से में 2 सफेद, 1 काला तथा 1 लाल तीसरे बक्से में 4 सफेद, 5 काले तथा 3 लाल गेंदे हैं एक बक्से को यादरिच्छिक रूप से चुना जाता है तथा यादरिच्छिक रूप से 2 गेंदे निकाल ली जाती हैं यदि वे सफेद या लाल गेंदे हैं इसकी प्राइक्ता क्या है कि वे बक्से एक दो तथा तीन से निकाली गई हैं। हल माना की E1, E2 तथा E3 उस घटना को निरूपित करते हैं जो क्रमशा बक्सों एक दो तथा तीन के लिए चुना गया है। तथा माना की E1 घटना है जिसमें चैनित बक्सों से सफेद तथा लाल दो गेंदे निकाली जाती हैं। तब यात्रिचिक रूप बक्सों के चैन करने की प्राइक्ता है। घटना E1 की प्राइक्ता बराबर घटना E2 की प्राइक्ता बराबर घटना E3 की प्राइक्ता बराबर एक बटा 3. यदि बक्से एक को चुना जाता है, तब गेंदों का चैन करने की प्राइक्ता को निम्ननुसार दिया जाता है. जो कि गणना करने पर एक बटा पांच प्राप्त होगा इसी प्रकार यदि दूसरे बक्से को चुना जाता है तब गेंदों का चैन करने की प्राइक्ता को निम्ननुसार दिया जाता है यदि तीसरे बक्से को चुना जाता है तब गेंदों का चायन करने की प्राइक्ता को निम्ननुसार दिया जाता है जो की गर्णा करने पर दो बटा ग्यारा प्राप्त होगा अदैव बेज प्रमहित्वारा बक्से संख्या एक से गेंदों के चुने जाने की प्राइक्ता को निम्ननुसार दिया जाता है जब A दिया गया है तब E की सप्रतिबंध प्राइक्ता बराबर घटना E1 की प्राइक्ता गुणा घटना E की सप्रतिबंध प्राइक्ता जब E1 दिया गया है बटे घटना E1 की प्राइक्ता गुणा घटना E की सप्रतिबंध प्राइक्ता जब E1 दिया गया है के हल करने पर 33 बटे 118 प्राप्त होगा इसी प्रकार आगे भी निम्न लिखित की करना करके हल करने पर हमें 55 बटा 118 प्राप्त होगा इसी प्रकार तीसरे की करना करके हल करने पर हमें 15 बटा 69 प्राप्त होगा इस प्रकार बक्सु एक दो तथा तीन से सफेद तथा लाल गेंदों के निकाले जाने की प्राइक्ता 33 बटा 118, 55 बटा 118 और 15 बटा 69 है याद्रिचिक्चर एवं उनके प्राइक्ता बंटन एक प्रतिदर्श समस्टी के उपर एक याद्रिचिक्चर एक फलन होता है जो प्रतिएक प्रतिदर्श बिंदू को चित्रित करता है जो वास्तविक संख्याओं के लिए आउटपुट है याद्रिच्छिक्चर को उप्राया एक्स द्वारा निरूपित करते हैं उधारन, माना की एक्स याद्रिच्छिक्चर है जो तीन सिक्कों को उच्छलने पर चित आने की संख्या दर्शाता है तब एक्स का मान है प्रतिदर्श समझ्टी TTT के लिए याद्रिचिक चरूं कमान शुन है. प्रतिदर्श समझ्टी HTH के लिए याद्रिचिक चरूं कमान शुन है. प्रतिदर्श समझ्टी TTT के लिए याद्रिचिक चरूं कमान शुन है. याद्रिचिक चर एवं उनके प्राइक्ता बंटन. याद्रिचिक चर का प्राइक्ता बंटन. मानकी X याद्रिचिक प्रयोग के विभन परिणामों के संगत X1, X2, X3, इत्यादी XN तक मानों वाला एक असतत याद्रिचिक चर है. यदि घड़ना X बराबर XI की प्राइक्ता P I है. I कमान एक से बड़ा या पराबर है. एवं N से छोटा या पराबर है. इस तरह है कि P 1 जमा P 2 जमा P 3 जमा इत्यादी P N तक बराबर 1 है. तब फलन P I है. I कमान एक से बड़ा या पराबर है. एवं N से छोटा या पराबर है. यदि घड़ना पराबर है. तथा समझे X1 की घटना की प्राइक्ता, X2 की घटना की प्राइक्ता, X3 की घटना की प्राइक्ता, इत्यादी XN तक की घटना की प्राइक्ता X का प्राइक्ता बंटन कहलाता है. उधारण एक पांसे को एक बार उच्छाला जाता है. यदि यादरिच्छिक्चर X विशम संख्याओं की संख्या है, तो X का प्राइक्ता बंटन ग्याद कीजिए. हल, यहाँ प्रतिदर्श समझ्ष्टी S बराबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 हैं. X, 0 तथा एक मानों को ग्रहन कर सकता है, क्योंकि अधिक तर हम एक संख्या प्राप्त कर सकते हैं. X बराबर 0 के लिए प्राइक्ता, बराबर किसी विशम संख्या नहीं के लिए प्राइक्ता, बराबर 2 या 4 या 6 के लिए प्राइक्ता, बराबर 3 बटा 6 जो की बराबर होगा एक बटा 2 के. X बराबर 1 के लिए प्राइक्ता, बराबर किसी विशम संख्या नहीं के लिए प्राइक्ता, बराबर 1 या 3 या 5 के लिए प्राइक्ता, बराबर 3 बटा 6 जो की बराबर हुगा एक बटा दूगे अतैव x का प्राइक्ता बंटन है x बराबर 0 के लिए x की प्राइक्ता एक बटा दो है x बराबर 1 के लिए x की प्राइक्ता एक बटा दो है यदि एक्स कोई असतत याद्रिचिक्चर है तथा मान लीजिए जिसके मान एक्स एक्स दो इत्यादी एक्स एन तक संबंधित प्रायक्ताऊं P1, P2, इत्यादी, PN तक के साथ इस तरह हैं कि P1 जमा P2 जमा इत्यादी जमा PN तक बराबर एक है तब या द्रिचिक्चर X का माथ्धे या आपेक्षित मान मियू या EX द्वारा निरूपित किया जाता है तथा निम्ण प्रकार से परिभाशित किया जाता है मियू बराबर EX बराबर I का जोड बराबर PIXI का 1 से N तक जहां I का जोड बराबर PIXI का 1 से N तक बराबर 1 उधारण निम्निलिकित प्राइक्ता बंडन के लिए माध्धे ग्याद कीजिए हल माध्धे को निम्न सूत्र के द्वारा ग्याद किया जा सकता है μ बराबर ई एक्स बराबर आई का जोड बराबर पी आई एक्स आई का एक से एन तक एक्स आई बराबर शूने तथा पी आई बराबर शूने दशमलाव दू शूने के लिए पी आई एक्स आई बराबर शूने है Xi برाबर 1 तथा Pi बराबर 0.60 के लिए Pisi برाबर 0.60 है. Xi बराबर 5 तथा Pi बराबर 0.1 के लिए Pisi बराबर 0.50 है. XI पराबर 6 तथा PI पराबर 0.1 के लिए PIXI पराबर 0.6 है तथा PI तथा XI के गुणन फलों के योगफल का प्राप्तांक पराबर 1.7 है इसलिए माध्य 1.7 है याद्रिचिक चर का प्रासरण चुकि याद्रिचिक चर का माध्य उस चर के बारे में कोई सूजना नहीं देता है अता सूजना प्राप्त करने के लिए हमें प्रासरण की आविशकता होती है कि याद्रिचिक चर का मान किस तरह एक दूसरे से भिन होता है यदि X कोई आसतत याद्रिच्छिक्चर है तो मान लिजे कि जिसके मान X1, X2 इत्यादी, XN तक संगत प्राइक्ताओं PX1, PX2 इत्यादी, PXN तक के साथ इस तरह है कि P1 जमा P2 जमा इत्यादी जमा PN तक बराबर एक है तब याद्रिच्छिक्चर X का प्रासरण निम्न है जिसका मोल्यांगन निम्न प्रकार से किया जा सकता है प्रासरण के धनात्मक वर्गमोल मानक विजलन कहलाते हैं तथा इसे सिग्मा X के द्वारा निरूपित किया जाता है इस प्रकार सिग्मा एक्स बराबर प्रासरण का वर्गमूल है। इस प्रासरण को निम्न सूत्र द्वारा ग्यात किया जा सकता है। एक दशमलव दो का वर्गमूल जो की एक दशमलव शूने नौ पांच के बराबर होगा। बर्णौली परिक्षन एवं दुईपद बंटन बर्णौली परिक्षन एक प्रयोग या परिक्षन किया जाता है जिसके परिणामों को सफल या असफल के रूप में परकिकरित किया जा सकता है। बर्णौली परिक्षन की पूर्व धारणाएं। प्रतेक परिक्षन सफलता S या असफलता F दोनों में से कोई एक परिणाम देता है। S की प्राइक्षन से परिक्षन तक अचर रहती है जिसे P द्वारा निरूपित किया जाता है। F की अचर प्राइक्टा के लिए Q पराबर एक घटा P लिखे। परिक्षन स्वतंत्र तथा संख्या में सीमित होना जाहिए। उधारण एक सिक्खे को उचालने पर यदि जितकी घटना का आशय सफलता से है तो पट की घटना का आशय असफलता से है। माना की एक याद्रिचिक प्रयोग दोड़ाते हुए किया जाता है तथा माना की किसी परिक्षन की एक घटना को सफलता S कहा जाता है तथा इसके घटित ना होने पर इसे असफलता F कहा जाता है। सेमिस संख्या N वाली N स्वातंत्रिप परिक्षन की एक श्रिणी पर विचार कीजे जिसमें सफलता की प्रयक्ता P है। असफलता की प्रयक्ता क्यों इस तरह है कि P जमा Q बराबर एक अर्थात Q बराबर एक घटा P है। माना की N परिक्षनों में R सफलताएं तथा N घटा R असफलताएं हैं। इस प्रकार किसी भी क्रम में R सफलताओं तथा N घटा R असफलताओं की प्रयक्ता को निम्न अभिव्यक्तियों के द्वारा व्यक्त किया जाता है। N, C, R, P की घट R गुणा Q की घट N घटा R इस तरह प्राब्त सफलताओं की संख्याओं का प्रयक्ता बंटन दुईपद प्रयक्ता बंटन कहलाता है। परिभाशा, एक याद्रिचिक चर X को दुईपद चर कहा जाता है। यदि इसके गहर नकरात्मक मानो, 012 इत्यादी N तक तथा प्रयक्ता X बराबर R मान लिया जाता है। अर्थात इसे इस प्रकार दिया जाता है। प्रयक्ता X बराबर R बराबर NCRP की घात R गुणा Q की घात N घटा R, R बराबर 0123 इत्यादी N तक के लिए। जहां NCR बराबर N क्रम गुणित बटे N घटा R, क्रम गुणित गुणा R क्रम गुणित उदारन। पेंच निर्मान करने की एक मशीन पांच प्रतीषत 2.5 निर्मान करने के लिए जानी जाती है। 15 पेंचों के एक यादरिचिक सैंपल में प्राइक्ता क्या होगी ? की ठीक तीन दूशपूर्ण पेंच हैं, तथा दो दूशपूर्ण पेंचों से अथिक नहीं हैं। हल, दूशपूर्ण होने वाले पेंच की प्राइकता बराबर P बराबर 5 बटा 100 बराबर 0.05 है। अतैव Q बराबर 1 घटा P है, जो की बराबर होगा 0.95 के। एक, चूंकि 15 में से 3 दूशपूर्ण पेंच होना हित परायान है, अताव वानचनिये प्राइकता है। 15C3 गुणा P की घात 3, गुणा Q की घात 12, जो की करना करके हल करने पर 0 दशमलाव 03 प्राब्त होगा। 2. जहां हम चाहते हैं कि 2 से अधिक दोशपूर्ण पेंच ना हो, तथा इस प्रकार हमेश 0 ने 1, 2 दोशपूर्ण पेंचों की अपेक्षा करनी चाहिए, तथा इसके लिए प्राइकता बराबर X के लिए प्राइकता बराबर 0 जमा X के लिए प्राइकता बराबर 1 जमा X के ये प्राइक्ता बराबर दो है, जोकी गर्ना करके हल करने पर शून्ने तशमलव नौचे प्राप्त होगा. क्या आप चानते हैं? सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में तोहराएं. यदि घटना B पूर्व में घटित हो जुकी है, तब घटना A के घटित होने की प्राइक्ता जब B दिया गया है, A का सब प्रतिबंद कहला दी है, तथा इसे इस रूप में निरुपित किया जाता है. जब घटना B दी गई है, तब S की प्राइक्ता पराबर, जब घटना B दी गई है, तब घटना A संग B की प्राइक्ता पराबर, जब घटना F दी गई है, तब घटना A की प्राइक्ता जमा, जब घटना F दी गई है, तब घटना B की प्राइक्ता घटा, जब घटना F दी तब घटना A सर्वनिष्ट B की पराइक्ता। माना कि A तथा B एक प्रतितर्ष समझ्टी S में दो गटनाएं हैं तब पराइक्ता निम्न होगी। जब दो घटनाएं A तथा B सौतंत्र हैं तब प्राइक्ता निम्न होगी दो घटनाएं A तथा B निर्भर कही जाती हैं यदि A सरुनिष्ट B की प्राइक्ता बरापर नहीं है A की प्राइक्ता गुणा की B प्राइक्ता के यदि E1, E2, E3 इत्यादी E N तक या द्रिच्चिक प्रयूक से जुड़ी हुई N परस पर अपवर्जी तथा निशेश घटनाई हैं एवं यदि A कोई स्वेच घटना है जो E1 या E2 या इत्यादी E N तक के साथ घटित होती हैं एवं घटना A बराबर नहीं है शूने के तब I बराबर एक दो इत्यादी E N तक के लिए EI की घटना की सप्रतिबंध प्रयक्ता है ये देखते हुए कि A पूर्व में ही घटित हो जुगी है तथा इसे इस प्रकार दिया जाता है मियू या E X के दोरा निरूपित याद्रिचिक्चर X के माध्धे या आपेक्षित मान को निम्ण प्रकार से परिभाशित किया जाता है याद्रिचिक्चर X का प्रासरन निम्ण है प्रासरन का धनात्मक वर्कमूल मानक विचलन कहलाता है, तथा इसे सिग्मा एक्स द्वारा निरूपित किया जाता है बर्णौली परिक्षन वो परिक्षन है जिसके परिणामों को सफलता या असफलता के रूप में वर्गिक्रित किया जा सकता है एक याद्रिंचिक्षर एक्स को दुई पचर कहा जाता है यदि इसके मान गहर रिणात्मक double इत्यादी n तक हो तथा प्राइक्षा एक्स बराबर r अर्थाध एक्स की प्राइक्षा बराबर r है इसे निम्न द्वारा व्यक्त किया जाता है